महात्मा गांधी की हत्या कैसी? महात्मा गांधी प्रार्थना के लिए बिरला हाउस की ओर जा रहे थे उनकी उमर और सेहत की वजह से उनके दोनों हाथ मनु और आभा के उपर रहते थे तभी जाते जाते अचानक से नाथू राम गोडसे उनके सामने आ गए और नाथू राम घोड़से ने हाथ जोड़ कर कहा नमस्ते बापू तभी मनू ने कहा बापू को जाने दो पहले से ही प्रार्थना के लिए देर होगी है तभी पांच बचकर 17 मिनट पर नाथू राम घोड़से ने मनू को दिखा दे दिया और अपने जेब में छुपाई छोटी बेरिटा पिस्तॉल गांधी जी पे तांदी और महात्मा गांधी का सीना छन्नी कर दिया